हेलो आज के टाइम पे एस टी 2019 या सातवें फ़ेज़ में पार्टिसिपेट करने वाले कैंडिडेट का सवाल ये है कि एस टी 2022 का नोटिफिकेशन पहले आएगा या सातवें फ़ेज़ का नोटिफिकेशन पहले आएगा? इसी सवाल को लेकर के पिछले दो दिन से कैंडिडेट उलझे पड़े हैं। और आज आप आपकी स्क्रीन पर देखिए एक नोटिस दिख रहा है जो दीपक कुमार सिंह, जो सचिव हैं शिक्षा विभाग के, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है। इस वीडियो को आखिर तक देखिए, आपको काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर हो जाएँगी कि एग्जैक्टली क्या होने जा रहा है। अब देखिए, सवाल तो ये था कैंडिडेट्स का कि कहीं ये एस टी टी 2022 पहले तो नहीं होगा सातवें फ़ेज़ के। सवाल तो ये था ना, सवाल ये नहीं था कि एग्जैक्टली किस किस सब्जेक्ट के लिए करवाया जा रहा है। मेन सवाल ये नहीं है। अगर बचे हुए कॉमर्स के साथ जो बचे हुए सब्जेक्ट जैसे लाइब्रेरी लाइब्रेरियन का एग्जामिनेशन नहीं हुआ, फारसी का नहीं हुआ, म्यूज़िक वालों का एग्जामिनेशन नहीं हुआ, बहुत सारे सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन नहीं हुआ, अगर उनका भी करा दिया जाए तो किसी एस टी टी दो हज़ार उन्नीस वालों को उससे कोई हर्ज नहीं है। हर्ज सिर्फ इस बात था, से था कि कहीं एस टी टी दो हज़ार बाईस का मामला पहले ना चला आए और फिर ये सातवें फ़ेज़ में कहीं एक जो हर्डल है वो सामने ना आ जाए। इनका नोटिस पढ़िए। नोटिस का जो नी, नीचे से तीसरा लाइन है, नीचे से तीसरा लाइन, उस पर ध्यान दीजिए। वर्ड यूज़ किया है इन्होंने तत्काल। जो चीज़ क्लियर करना था वो तो क्लियर किया नहीं, बस ये क्लियर किया कि कॉमर्स का होगा अकेले एग्जामिनेशन और नहीं होगा। इस पूरे नोटिस का अगर आउटकम बस यही है कि कॉमर्स का होगा, लेकिन नीचे से तीसरा लाइन देखिए, वर्ड लिखा हुआ है तत्काल वाणिज्य संकाय की, वाणिज्य संकाय के लिए माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित की जाएगी और इसमें उत्तीर्ण छात्रों को नियोजन में सम्मिलित किया जाएगा। ये जो वर्ड इन्होंने यूज़ किया है ना तत्काल, इससे तो ऐसा लगता है कि प्लानिंग यही है कि सातवें फ़ेज़ के अंदर ही डालना है। अदरवाइज तत्काल वर्ड कोई क्यों यूज़ करेगा? इस वर्ड से सिर्फ मुझे ऐसा लगता है, बाकी हो सकता है आपका ओपिनियन अलग हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है इस वर्ड के यूज़ करने की वजह से। अब इस बात को लेकर के इन्होंने कुछ क्लैरिटी तो दिया नहीं कि पहले होगा कि बाद में होगा, इसलिए बस आप अंदाज़ा ही लगा सकते हैं। तो अंदाज़ा तो यही लग रहा है कि तत्काल वर्ड इन्होंने यूज़ किया है और इस वजह से इनका तो प्रोग्राम यही लग रहा है कि एस टी दो हज़ार बाईस ही पहले करवा दिया जाए, इनका तो प्रोग्राम यही लग रहा है। अब जहाँ तक इस तत्काल वर्ड की बात है, देखिए एस टी टी दो हज़ार उन्नीस वाले तीन साल से स्ट्रगल कर रहे हैं। एस टी टी दो हज़ार उन्नीस वालों, कॉमर्स वालों को अगर जॉब मिलती है तो इससे एस टी टी दो हज़ार उन्नीस के कैंडिडेट कोई इशू नहीं है। मिले जॉब, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है उसको जॉब मिले। इशू बस यही है कि कहीं इनके चक्कर में और साल दो साल ना वेट करना पड़ जाए। और जहाँ तक वर्ड है तत्काल, तो इस वर्ड के फेर में मत पड़िए। तत्काल भी साल, तत्काल का भी मतलब साल दो साल होता है बिहार में। और नोटिफिकेशन निकालना, एक महीना तक एप्लीकेशन लेना, उसके बाद तीन महीना बाद एग्ज़ाम, उसके तीन महीना बाद रिजल्ट, फिर स्कोर कार्ड, बीच में किसी ने केस कर दिया तो और छः महीना चला गया।
तो ये तो मामला बड़ा गड़बड़ होता हुआ दिख रहा है। जो चीज़ को क्लियर करना चाहिए था सचिव को, वो चीज़ क्लियर किया नहीं और क्लियर कर दिया बस इतना कि कॉमर्स का एग्जामिनेशन होगा, बाकी का नहीं होगा। अब इससे क्या मैसेज जाएगा किसी भी कैंडिडेट को, किसी म्यूज़िक वाले को, किसी लाइब्रेरी साइंस वाले को, क्योंकि वो लोग भी अब जाएगा केस करने के लिए। अगर भर्ती लेना है तो पहले केस करना पड़ेगा, बिना केस के अब भर्ती होगा नहीं। कम से कम इस नोटिस से तो यही मैसेज जा रहा है ना। ईमानदारी से देखें तो सभी जो भी छूटे हुए सब्जेक्ट है सबका एग्जामिनेशन करवाना चाहिए था, पर पूरा सिस्टम डैमेज हो चुका है। सिस्टम को चलाने वाले पता नहीं किस तरीके से चीज़ों को एग्जीक्यूट कर रहे हैं। एनी how जो कुछ मुझे लगा वो मैंने आपको बता दिया। ये जो तत्काल वर्ड इन्होंने यूज़ किया है, इस वजह से ऐसा लगता है कि इन लोगों का प्रोग्राम पहले ही करवाने का है। आ, बाकी ये है कि जुलाई महीना पूरा बचा हुआ है, अगले 25 दिन में अगर कोई रॉकेट की स्पीड से कुछ काम हो सकता है तो करें, कोई उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब मुझे नहीं लगता है कि एस टी टी 2019 का कोई भी कैंडिडेट अब किसी के लिए वेट करने की आ, मतलब वेट करने को तैयार होगा। और इसका क्या नतीजा होगा अगर सरकार ने ऐसा कुछ किया कि एस टी टी 2022 पहले कराओ, तो इसका क्या नतीजा होगा आप लोग बेहतर समझते हैं। पहले भी जितना भी धरना प्रदर्शन हुआ है इस 7वें फेज़ को लेकर के, एस टी टी को लेकर के, शायद ही अब तक पूरे शिक्षक बहाली के बिहार के इतिहास में शायद, शायद ही इतना कभी हुआ हो, या किसी भी और एग्जामिनेशन को लेकर के शायद ही कभी इतना हुआ हो। इसलिए आगे आने वाले दिनों में क्या होने वाला है वो आप लोग बेहतर समझते हैं। बाकी उम्मीद है इस चीज़ को लेकर क्लैरिटी आए सरकार की तरफ से। और होता क्या है, ब्यूरोक्रेट्स का क्या है, जो कैंडिडेट जाता है मिलने के लिए अपनी मांग को सबको खुश करके भेज देते हैं। हाँ भाई सभी लोग खुश रहो, जो जो मांग उठा रहा है, लेकिन सबकी मांग कैसे मान, माना जा सकता है, आप खुद सोचिए। या तो एस टी टी 2022 वालों की मांग मानी जाएगी या 7वें फेज़ वालों की मांग मानी जाएगी। लेकिन हो क्या रहा था पिछले कुछ दिनों से, सबको खुश करके भेजा जा रहा था। तो बातों में मत आइए, इस नोटिस का क्या इशारा है वो आप लोग समझिए। और उम्मीद यही करते हैं कि अगले कुछ दिनों में चीज़ें क्लियर होंगी। और अगर आनन फानन में ये लोग नोटिस निकालने की कोशिश करते हैं, लेटर का एक्सचेंज होता है, तो फिर तो आप यही मान लीजिए कि एस टी टी 2022 ये लोग पहले लेने वाले हैं। तो आगे देखते हैं क्या होता है, जो कुछ होगा मैं उस पर अपडेट करता रहूँगा। अभी के लिए इतना।